ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति। मेरा नाम अनुराधा, इस शरीर का नाम है। मैं जनवरी 2017 से इस ज्ञान में जुड़ी और इस ज्ञान में जुड़ने के बाद मुझे पता चला कि जो हम भक्ति में करते थे, भगवान शिव की पूजा करते थे, पूजा तो करते थे लेकिन ये नहीं पता था कि इसका रहस्य क्या है। इस ज्ञान में जुड़ने के बाद वो सारा रहस्य खुल गया। क्यों भगवान को शिवलिंग के रूप में पूजा जाता है, जो एक ज्योति स्वरूप शिव का परिचय मिला, इससे पता चला। क्यों भगवान पर जल चढ़ाया जाता है, वो रोज़ थोड़ी थोड़ी याद जैसे हम करते हैं, लगातार भगवान की याद करते रहना, जो भगवान के ऊपर मटका रखा होता है वो पानी गिरता है, वो इस बात का प्रतीक है, ये बात समझ में आई। क्यों बिल पत्ता चढ़ाया जाता है शिवलिंग पर, वो अपने सारे मन की जो भावनाएं बिल कर दी जाती हैं उसका प्रतीक था। क्यों भगवान के ऊपर जो शिवलिंग है उस पर तीन रेखाओं का तिलक किया जाता है, ये त्रिमूर्ति भगवान का प्रतीक था, जो त्रिमूर्ति चित्र है उसका। तो ये सारी बातें जब क्लियर हो गई तो ज्ञान समझ में भी आने लगा और भगवान का अनुभव भी होने लगा। जैसे जैसे भगवान की याद निश्चित होती गई, उस पर भगवान पर दृढ़ निश्चय हो गया, तो अमृत बेला पक्का हो गया, मुरली क्लास पक्की हो गई और खान पान की शुद्धता की जो धारणा थी वो भी बिल्कुल पक्की हो गई। इस ज्ञान में आने के बाद जब मैं ज्ञान पर चली थी तो मैं अकेली थी, लेकिन आज मेरे परिवार के और सगे संबंधियों के लगभग 40 सदस्य जो हैं वो इस ज्ञान पर चल चुके हैं। ये बात अलग है कि अपने अपने पुरुषार्थ अनुसार वो चल रहे हैं, लेकिन मतलब 40 सदस्यों को ज्ञान जो है वो मिल चुका है और वो सभी इसी सेवा स्थान पर आते हैं। और जहाँ तक मेरे घर की बात थी, घर में किचन में सब कुछ पकता था और हर चीज़ तामसिक भोजन सब कुछ बनाया जाता था, लेकिन ज्ञान में जुड़ने के बाद आज हमारे किचन में ब्रह्मा भोजन बनता है, सिर्फ ब्रह्मा भोजन, और वो भी बाबा की याद में। मेरे युगल भी ज्ञान में मेरे बाद आए, तो मेरे लिए तो यही सबसे बड़ा अनुभव है कि इतनी, इतना बड़ा परिवर्तन होना परिवार के सदस्यों का, मेरे युगल का, जो आर्मी में जॉब करते थे और सब कुछ खाते पीते थे, लेकिन आज वो पूरी धारणाओं पर दृढ़ निश्चय से चले हुए हैं और मुझसे भी आगे निकल रहे हैं वो, इस बात की मुझे खुशी है। और मैं यही चाहती हूँ कि जो भी यहाँ आते हैं वो दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की करें। और अमृत बेला में भगवान से जो शक्ति मिलती है, उसकी जो स्फूर्ति है वो पूरा दिन रहती है। मुरली क्लास सुनने से भगवान के जो महावाक्य हमारे जहन में आ जाते हैं, उनको सुनने से हमारे मन में जो परिवर्तन आता है, वो बातें हमारे मन में घूमती हैं, जो हमारे मन में क्वेश्चन होते हैं उनका आंसर हमें मुरली के जरिए मिलता है। जब कभी हम फ्री होते हैं तो मुरली के वो महावाक्य हमारे मन में गूंजते हैं, हमारे मन में चलते हैं, तो वो बातें भी हमारे जीवन में हमारा परिवर्तन करती हैं। इसके साथ साथ मन हमेशा शांत रहता है, दिल को सुकून रहता है, क्रोध जो है वो बहुत हद तक 90% तक ख़त्म हो चुका है। और इसी के साथ में जो ज्ञान में नहीं जुड़े हैं लोग, या हमारे जो युवा वर्ग के लोग आज पिछड़ते जा रहे हैं बच्चे हमारे, उन सबसे मैं यही अनुरोध करती हूँ कि ये जो राजयोग मेडिटेशन है, इससे जो हमारे दिमाग में, हमारे मन में जो सुकून मिलता है और हमारा मन एकाग्र होता है, तो इस बात का वो ज़रूर लाभ उठाएं। और जो ये भ्रांतियाँ इधर-उधर की फैली हैं संस्था के बारे में कि वो क्या करते हैं, लोगों को बहलाते हैं, फुसलाते हैं, उनका ब्रेन वॉश करते हैं, तो ऐसी कोई बात नहीं है। और ये इस बात का प्रूफ आपको तभी मिल सकेगा जब आप इस संस्था में आकर जुड़ेंगे, यहाँ आएंगे और देखेंगे। बाहर से तो सुनने से कुछ पता नहीं चलेगा। तो इसलिए मेरा आप सबसे विनम्र निवेदन है कि इन भ्रांतियों को छोड़कर आप स्वयं यहाँ आएँ और इस बात का अनुभव करें। धन्यवाद। ओम शांति।